नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं हूं विवेक। दिल्ली में कोरोना के बढ़ते केसेस को देखते हुए अब दिल्ली सरकार एक्शन मोड में है। यही वजह है कि Arvind Kejriwal सरकार ने सख्त कदम उठाने शुरू कर दिए हैं। इसके तहत लिए गए नए फैसले में मास्क ना पहनने पर लगाई जाने वाली जुर्माने की रकम को बढ़ा दिया गया है। अब दिल्ली में अगर कोई मास्क नहीं पहनेगा तो उसके ऊपर 2000 रुपये का जुर्माना लगाया जाएगा। अभी तक 500 रुपये का जुर्माना होता था। मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने बताया है कि उपराज्यपाल से मिलकर ये फैसला ले लिया गया है। बता दें कि Arvind Kejriwal ने गुरुवार को एक सर्वदलीय बैठक की थी, जिसमें कांग्रेस और बीजेपी के प्रतिनिधि भी शामिल हुए थे। बैठक के बाद डिजिटल कॉन्फ्रेंस कर Kejriwal ने कहा है कि सर्वदलीय बैठक में मैंने सभी दलों से एक ही बात कही कि ये मुश्किल वक्त है, ये राजनीति करने का समय नहीं है। राजनीति करने के लिए पूरी जिंदगी पड़ी है। हम लोगों को थोड़े दिन के लिए राजनीति को साइड कर देना चाहिए। ये समय सेवा करने का है। आने वाली पीढ़ी के लोग याद रखेंगे कि जब दिल्ली इतनी कठिन परिस्थिति से गुजर रही थी तब हमने दिल्ली की कैसे सेवा की है। Arvind Kejriwal ने कहा कि मुझे बेहद खुशी है कि सभी लोगों ने इस बात का समर्थन किया। दिल्ली में बुधवार को कोरोना के 7,486 नए मामले सामने आए। इसके बाद राजधानी में कोरोना संक्रमितों की कुल संख्या बढ़कर 5 लाख के पार हो गई, जबकि इस महामारी से बुधवार को रिकॉर्ड 131 लोगों की मौत हो गई। यहां दिल्ली में कोरोना संक्रमण से मरने वालों की एक दिन में सबसे ज्यादा संख्या है। राजधानी दिल्ली में पिछले एक हफ्ते में आए कोरोना संक्रमण के मामले पर गौर करें तो यहां पर 12 नवंबर यानी कि पिछले गुरुवार से 18 नवंबर तक 43,109 मामले आ चुके हैं, जबकि इसी दौरान 715 लोगों की मौत हो गई। दिल्ली हाईकोर्ट ने भी Covid-19 महामारी के खराब प्रबंधन को लेकर 8 दिन बाद ही Kejriwal सरकार को दूसरी बार फटकार लगाई है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।